हेलो फ्रेंड्स, अगर आप hostinger से Web Hosting लेने का प्लान कर रहे हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको Web Hosting परचेस करने से लेकर WordPress सेटअप तक सब कुछ स्टेप बाय स्टेप डिटेल में बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं microsolution. ओके फ्रेंड्स, तो यह है hostinger कंपनी की website. डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको इस website को ओपन करने का लिंक दिया हुआ है, साथ ही आपको पिन कमेंट में भी लिंक मिल जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करके आप इस website को ओपन कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, जब भी आप फ्यूचर में इस वीडियो को देख रहे होंगे उस समय हो सकता है कि आपको इसका ये होम पेज डिफरेंट दिखाई दे, क्योंकि hostinger पर सेल चलती रहती है और सेल के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो प्राइस होती है वो भी आपको डिफरेंट दिखाई दे सकती है। हो सकता है थोड़ी प्राइस ज़्यादा हो उस समय, हो सकता है कम हो, तो ये डिपेंड करेगा उस समय पर जब आप वीडियो देख रहे होंगे और उस समय अगर कोई सेल चल रही होगी तो उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको होम पेज दिखाई देगा। तो आप कंफ्यूज मत होना, website वही रहने वाली है। यहाँ पर आप डोमेन देख लीजिए, hostinger डॉट इन है, तो website तो यही रहेगी, लेकिन होम पेज आपको डिफरेंट दिखाई दे सकता है। अब आपको यहाँ पर मैं बताना चाहूंगा कि आपको hostinger से ही Web Hosting क्यों परचेस करनी चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, सबसे इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर कि आपको hostinger से अफोर्डेबल प्राइस में एक अच्छी Web Hosting मिल जाती है जिसकी स्पीड काफी अच्छी होती है। और अभी आपको मैं अलग अलग प्लान को बताने वाला हूँ कि आप अपने अकॉर्डिंग कौन सा प्लान सेलेक्ट कर सकते हैं। अब देखिए, जब आप website को ओपन करेंगे तो आपको शुरुआत में ही होम पेज पर यहाँ पर जो बेस्ट ऑफर चल रहा होगा उस समय के हिसाब से वो मिल जाएगा और उसका यहाँ पर आपको बैनर दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको ऐसा क्लेम डील का एक बटन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करके भी डायरेक्ट डील में जा सकते हैं। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा, जिससे आपको कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होगा, अगर आप फ्यूचर में वीडियो देख रहे होंगे तो आपको hosting परचेज करने के लिए सीधे hosting वाले इस मेन्यू में जाना है और यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप hosting वाले इस मेन्यू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। आप यहाँ से Web Hosting पर क्लिक कर देना। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे ना तो होम पेज ही ओपन रहेगा। आप स्क्रॉल करके नीचे आना। मैं आपको मेन्यू से इसलिए बता रहा हूँ कि हो सकता है फ्यूचर में ये होम पेज डिफरेंट दिखाई दे आपको, तो आप कंफ्यूज ना हो, आप सीधे hosting में जाकर भी यहाँ तक पहुँच पाएँ। तो यहाँ पर देखिए, आपको इसके अंदर तीन मेन प्लान देखने के लिए मिलेंगे। सबसे पहला है सिंगल Web Hosting प्लान है, फिर है प्रीमियम Web Hosting, एक है बिजनेस Web Hosting. अब देखिए इन तीनों में डिफरेंस क्या है वो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। बट यहाँ पर जो मेन बात है वो ये है कि जो तीनों प्लान है ये शेयर्ड hosting के अंदर आते हैं और शेयर्ड hosting सबसे सस्ती पड़ती है अगर आप शुरुआत में Web Hosting परचेस कर रहे हैं। लेकिन आप एक बहुत हैवी लोड वाली website बना रहे हैं तब आप इनमें से कोई प्लान मत लेना। अगर आप बिगिनर नहीं है, आप थोड़ा सा प्रोफेशनल है, आप hosting वगैरह जानते हैं, तब आप वीपीएस या क्लाउड hosting पर जा सकते हैं, लेकिन उनकी प्राइस बहुत हाई रहती है। इसलिए मैं मान के चल रहा हूँ कि आप बिगिनर हैं तो आपको इन तीन में से ही कोई एक प्लान सेलेक्ट करना है। बट यहाँ पर जो सबसे मोस्ट पॉपुलर प्लान है वो है प्रीमियम Web Hosting प्लान। मैं यहाँ पर आपको यही प्लान लेने के लिए बोलूँगा क्योंकि प्रीमियम Web Hosting प्लान है और इसके साथ आपको काफ़ी सारी फैसिलिटी फ्री मिलती है। ओके, तो मैं स्क्रॉल करके नीचे आता हूँ और यहाँ पर मैं आपको इन तीनों प्लान को आपस में कंपेयर करके बताऊंगा कि कौन सा बेटर है।
तो यहाँ पर देखिए प्राइस के अकॉर्डिंग आपको फैसिलिटी मिलती है, जितनी ज़्यादा प्राइस पे करेंगे उतनी अच्छी आपको यहाँ पर फैसिलिटीज़ मिलेंगी। अगर आप यहाँ पर सिंगल Web Hosting प्लान लेते हैं तो आप केवल एक ही website अपलोड कर पाएंगे, यानी आपने जो Web Hosting परचेस करी है उसके अंदर आप केवल एक ही website अपलोड कर पाएंगे। जबकि अगर आप प्रीमियम के साथ जाते हैं या बिजनेस Web Hosting के साथ जाते हैं तो यहाँ पर आपको इन दोनों प्लान के अंदर हंड्रेड हंड्रेड website अपलोड करने की फैसिलिटी मिलती है। यानी Web Hosting केवल आपको एक बार ही परचेस करनी है और उसके बाद आप हंड्रेड डोमेन्स तक उसके अंदर ऐड कर सकते हैं और अपनी हंड्रेड website बना सकते हैं। फ्यूचर में हो सकता है फ्रेंड्स ये जो फैसिलिटीज़ हैं ये कम ज़्यादा हो सकती हैं, तो आप कंफ्यूज मत होना, ये hostinger कंपनी के ऊपर डिपेंड करेगा कि वो इसको बढ़ा दे या कम कर दे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपको फिफ्टी जी बी का एस एस डी स्टोरेज मिलता है, यानी फिफ्टी जी बी तक डेटा स्टोर कर सकते हैं सिंगल वाले प्लान के अंदर। और यहाँ पर आपको हंड्रेड जी बी का मिलता है और यहाँ पर आपको बिजनेस वाले के अंदर टू हंड्रेड जी बी का एस एस डी स्टोरेज मिलता है। यहाँ पर आपको हंड्रेड जी बी का बैंडविड्थ मिलता है और यहाँ पर आपको अनलिमिटेड बैंडविड्थ मिलता है इन दोनों के साथ। मतलब आपकी website जब कोई विजिट करेगा तो उससे बैंडविड्थ पर फर्क पड़ता है। इस बात को आप डिटेल में जान सकते हैं, यूट्यूब सर्च करना या गूगल सर्च कर लेना कि अनलिमिटेड बैंडविड्थ का मतलब क्या होता है। फिलहाल शॉर्टकट में मैं आपको बता देता हूँ कि अनलिमिटेड होना बहुत जरूरी है, जब आपकी website पर विजिटर आएंगे तो इस चीज़ का फर्क पड़ेगा। यहाँ पर आपको कोई भी फ्री डोमेन नेम नहीं मिलता इस वाले के साथ, यानी आपको एक डोमेन नेम अलग से परचेस करना पड़ेगा जिसकी प्राइस या तो ये या इससे ज़्यादा भी हो सकती है। ये डिपेंड करेगा कि आपके डोमेन नेम के ऊपर, ठीक है। लेकिन अगर आप प्रीमियम वाले इस प्लान के साथ जाते हैं या फिर आप बिजनेस वाले इस प्लान के साथ जाते हैं तो आपको यहाँ पर सिक्स डबल नाइन रुपीज़ का एक फ्री डोमेन नेम मिलता है, जिसकी प्राइस ये हो सकती है अगर आप अलग से परचेस करते हैं तो। लेकिन अगर आप इसी प्लान के साथ जाते हैं इन दोनों में से किसी के भी साथ, तो आपको फ्री डोमेन नेम मिलता है, यानी आपका ये वाला जो पैसा है वो बच जाता है, ठीक है। इस प्लान के साथ यहाँ पर आपको अनलिमिटेड एसएसएल मिल जाता है, यहाँ भी अनलिमिटेड है और यहाँ भी अनलिमिटेड है। अनलिमिटेड एसएसएल का मतलब क्या होता है कि आपको बार बार एसएसएल परचेस नहीं करना पड़ेगा अलग अलग डोमेन नेम के लिए। एक बार अगर आप इनमें से किसी भी प्लान के साथ गए तो आपको एसएसएल सभी डोमेन के लिए फ्री मिल जाएगा। आप जितने भी डोमेन नेम ऐड करते जाएंगे उन सभी के लिए आप एसएसएल लगा सकते हैं। अब एसएसएल होता क्या है शॉर्टकट में बताऊंगा अभी मैं आपको केवल। देखिए यहाँ पर hostinger का आपको डोमेन नेम दिखाई दे रहा है, इसके आगे आपको देखो ये पैडलॉक सिंबल दिखाई दे रहा है और यहाँ पर लिखा भी आएगा कि website सिक्योर है। देखो कनेक्शन is secure, ये तभी दिखाई देता है जब आपने अपनी website में एसएसएल को एक्टिवेट किया हुआ है। अगर एसएसएल नहीं है तो फिर आपकी website का जो डोमेन नेम है वो अनसिक्योर दिखाई देगा, यानी आपकी पूरी website अनसिक्योर दिखाई देगी। तो एसएसएल होना बहुत जरूरी है और इसे सेटअप करना भी मैं आपको इसी वीडियो में भी आगे चल के बताने वाला हूँ। इसके बाद यहाँ पर इन दोनों प्लान के अंदर आप वीकली बैकअप ले सकते हैं अपनी website का। यहाँ पर आपको डेली बैकअप की फैसिलिटी मिल जाती है, बाकी इन दोनों के अंदर आपको वीकली बैकअप की फैसिलिटी मिलती है। कोई फर्क नहीं पड़ता इसका वैसे ज़्यादा, आप वीकली भी बैकअप ले सकते हैं अपनी website का।
और सिक्योरिटी की अगर बात करें तो दोनों में सेम सिक्योरिटी मिल रही है। इसमें आपको एक बिजनेस ईमेल अकाउंट मिल जाता है और यहाँ पर आपको और भी कई सारे ईमेल अकाउंट ऐड करने की फैसिलिटी मिल जाती है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ website बिल्डर की, जिससे अगर आपको website बनानी नहीं आती तो आप बिल्डर का यूज़ करके भी website बना सकते हैं। तीनों में ये फैसिलिटी मिल जाती है। और WordPress जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है वो तीनों में आपको मिलता है। आप तीनों में से किसी भी प्लान के साथ जाते हैं तो आप WordPress को इंस्टॉल करके अपनी website को बहुत ही फास्ट बना सकते हैं और बहुत अट्रैक्टिव बना सकते हैं। बाकी चीज़ें डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, जो मेन मेन बात थी वो मैंने आपको बता दी। और इसके बाद अगर आप तीनों में से किसी भी प्लान के साथ जाते हैं तो आपको थर्टी डेज की मनी बैक गारंटी मिल जाती है, ट्वेंटी फोर सेवन आपको सपोर्ट मिल जाता है यहाँ पर। और आपकी website की जो गारंटी रहती है स्पीड की, जो आपकी website का अप टाइम आता है वो नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन्टी परसेंट आता है। काफ़ी फास्ट सर्वर है hostinger के, तो आप hostinger के साथ जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको जो प्लान रिकमेंड करूंगा वो यही है, प्रीमियम Web Hosting प्लान, और ये मोस्ट पॉपुलर प्लान भी है। इस प्लान को लेने के बाद आपको लगभग सभी फैसिलिटीज़ मिल जाती हैं जो बिजनेस वाली Web Hosting में। थोड़ा सा आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा मिलता है, बाकी लगभग सभी फैसिलिटीज़ आपको इस वाले प्लान के साथ मिल जाती है और अफोर्डेबल प्राइस में ही आपको मिल रहा है। अभी जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं तो यहाँ पर जो प्राइस है वो वन फोर्टी नाइन रुपीज़ है। हो सकता है फ्यूचर में इसकी प्राइस कम या ज़्यादा हो जाए, ये डिपेंड करेगा hostinger कंपनी के ऊपर, तो आप कंफ्यूज मत होना। उस समय जो भी प्राइस होगी वो बेस्ट होगी उस समय के हिसाब से, ठीक है। अभी के लिए प्राइस चल रही है, सेल वगैरह में प्राइस और कम हो जाती है, तो कंफ्यूजन बिल्कुल मत रखना अपने माइंड में। उस समय भी प्रीमियम Web Hosting तो यही रहने वाली है, जो प्राइस है वो कम ज़्यादा हो सकती है, ठीक है। आप खरीदने के लिए हमें क्या करना है, एड टू कार्ड पर क्लिक करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आप आ जाएंगे कार्ड के अंदर और यहाँ पर देखिए आपको प्राइस दिखाई दे रही है वन फोर्टी नाइन। ये अभी के लिए दिखाई दे रही है, जब आप फ्यूचर में वीडियो देख रहे हैं हो सकता है यहाँ पर प्राइस कुछ और हो। तो यहाँ पर आपको बात ध्यान में रखनी है कि जो सेल अमाउंट होगा उस समय जो भी सेल चल रही होगी उसके हिसाब से यहाँ पर लास्ट प्राइस यही दिखाई देगी। अगर आप जो सेल चल रही है उस अमाउंट का बेनिफिट उठाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर फोर्टी एट मंथ्स के लिए प्लान को लेना पड़ेगा, क्योंकि अभी जो सेल चल रही है वन फोर्टी नाइन रुपीज़ की चल रही है, लेकिन ये प्राइस आपको कब पड़ेगी one forty nine rupees per month, जब आप इसे फोर्टी एट मंथ्स के लिए लेते हैं। लेकिन देखिए मैं आपको एक बात और बता दूं, अगर आपका बजट अभी इतना नहीं है, क्योंकि one forty nine rupees per month के हिसाब से फोर्टी एट मंथ का प्राइस लगभग देखो यहाँ पर आपको टोटल दिखा देगा वैल्यू सात हज़ार एक सौ बावन रुपये हो रहा है, और टैक्स वगैरह लगने के बाद यहाँ पर eight thousand four hundred thirty nine rupees pay करने हैं, ठीक है। लेकिन मान लो कि आपका बजट जो है वो अभी इतना नहीं है, ठीक है, फिर भी आपको Web Hosting प्रीमियम वाली ही परचेस करनी है, तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, मंथ को कम कर सकते हैं। आप चाहो तो इसे दो साल के लिए ले लो, ट्वेंटी फोर मंथ्स मतलब यहाँ पर हो गया दो साल, ठीक है। अगर आप ये सेलेक्ट करते हैं तो देखो यहाँ पर प्राइस जो है थोड़ी कम हो जाएगी। देखो यहाँ पर फाइनल प्राइस हो गई पाँच हज़ार रुपये, ठीक है, लगभग। और अगर आपका और बजट कम है तो आप एक साल के लिए ले सकते हैं, लेकिन जैसे आप एक साल के लिए या फिर आप यहाँ पर दो साल के लिए यानी ट्वेंटी फोर मंथ्स के लिए सेलेक्ट करते हैं तो जो सेल अमाउंट था ना वो फिर आपको नहीं मिलेगा। जो सेल चल रही होगी ना, वो सेल चलती है ओनली फॉर 48 मंथ्स के लिए। अगर आप सेल का बेनिफिट लेना चाहते हैं तो फिर आपको 48 मंथ्स ही यहाँ पर सेलेक्ट करना है। लेकिन बजट के ऊपर भी तो डिपेंड करता है। मान लो अभी आपका बजट ही नहीं है तो फिर आप यहाँ पर 12 मंथ भी सेलेक्ट कर सकते हैं, बट आपको जो प्राइस देना पर मंथ फिर वो टू थर्टी नाइन रुपीज़ पड़ेगी, ठीक है। यहाँ पर देखो साफ लिखा हुआ है फोर, अगर आप 24 मंथ्स के साथ जाते हैं तो वन सेवेंटी नाइन रुपीज़ आपको पे करना पड़ेगा। तो यहाँ जैसे मैंने 12 मंथ सेलेक्ट करा तो देखो यहाँ पर प्राइस कम हो गई है और केवल आपको पे करने यहाँ पर three thousand three hundred eighty four rupees, ठीक है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपका बजट क्या है। मैं आपको रिकमेंड करूँगा तीनों में से एक सेलेक्ट करना। एक महीने के लिए hosting लेने से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि एक महीने में ना तो हम website बना सकते हैं, ना उसका कोई एसईओ वगैरह हम कर पाएंगे, कोई मतलब नहीं रहेगा। एक महीना कब खत्म हो जाएगा हमें पता ही नहीं लगेगा। तो कम से कम इन तीनों में से एक सेलेक्ट करें। लेकिन मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि आपने अगर website बनाने का प्लान कर लिया है, आप अपनी website बनाना ही चाहते हैं, तो अभी आपको पैसा देखने की ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्ट 48 मंथ सेलेक्ट कर लीजिए, क्योंकि इससे बेनिफिट ये होना है कि आपको जो hosting का प्राइस है ना वो बहुत कम पड़ेगा। क्योंकि अगर आपने एक साल बाद फिर से रिन्यू कराना चाहा तो फिर आपको यही अमाउंट देना है। तो उससे अच्छा कि शुरुआत में हम पे कर दें। अगर हमें website बनाना ही है, आगे काम करना ही है, तो फिर हम 48 मंथ्स के लिए ले लें, ताकि हम सेल अमाउंट का बेनिफिट उठा पाएँ, क्योंकि हमें एक साल बाद तो फिर से पे करना ही पड़ेगा, उससे अच्छा शुरुआत में ही ले लें। तो ये आपकी चॉइस है, मैं आपको ये नहीं कह रहा कि लेना ही पड़ेगा, बट ये आप अपने हिसाब से देख लेना। अगर आपका बजट है आप ले सकते हैं, तो मैं तो आपको यही कहूँगा कि शुरुआत में ही आप 48 मंथ्स के लिए सेलेक्ट कर लें, ताकि आपको बहुत सारा एडिशनल यहाँ पर डिस्काउंट मिल जाए, क्योंकि सेल अमाउंट में ही आपको Web Hosting पड़ेगी। अब मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात और बता देता हूँ, अभी आपको पेमेंट नहीं करनी है। यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन दिखाई देगा Coupon Code का, देखो have a coupon code, आपको इस पर क्लिक करना है। मैं आपको एक Coupon Code दे रहा हूँ, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Coupon Code मिल जाएगा और आपको स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा होगा। ये Coupon Code तभी काम करेगा जब आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके इस Hostinger Website को ओपन करते हैं, या फिर मैंने आपको पिन कमेंट में भी लिंक दे दिया है, उस लिंक पर आप क्लिक करके जब आप website को ओपन करेंगे तभी मेरा Coupon Code काम करेगा। तो यहाँ पर आप Coupon Code एंटर कर देना। देखो मैं Coupon Code एंटर करके दिखा देता हूँ आपको, और यहाँ पर मैं अप्लाई पर क्लिक कर देता हूँ। तो देखो प्राइस यहाँ पर और कम हो गई है, तो Coupon Code अप्लाई हो गया है। और ये जो Coupon Code है ना, ये डिपेंड करेगा अगर कोई सेल चल रही होगी, कोई ओकेजन होगा, तो यहाँ पर आपको डिस्काउंट और ज़्यादा मिलेगा। अभी के लिए डिस्काउंट थोड़ा कम मिला, लेकिन आगे अगर फ्यूचर में आप यूज़ करते हैं तो आपको और ज़्यादा इसमें डिस्काउंट देखने के लिए मिल सकता है। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके ही website विजिट करना और Coupon Code जरूर यूज़ कर लेना परचेस करने से पहले। अब यहाँ पर आप इन्फॉर्मेशन अपनी सब कुछ करेक्ट करेक्ट डाल देना कि आप कौन सी कंट्री से, आपका स्टेट और जिप कोड, यहाँ पर जो भी पिन कोड है वो सेलेक्ट कर लेना। अब यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन आता है वो है अकाउंट को क्रिएट करने का। तो अकाउंट आप चाहो तो यहाँ पर फेसबुक से भी क्रिएट कर सकते हो, गूगल से भी क्रिएट कर सकते हो, बट मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि एक अपना जीमेल एड्रेस यहाँ पर एंटर करें। जीमेल एड्रेस एंटर करने के बाद एक नया पासवर्ड बनाएं, जीमेल वाला पासवर्ड मत डालना, उसके अलावा एक नया पासवर्ड इसमें एंटर कर लेना और अपना एक जीमेल से अकाउंट क्रिएट कर लेना, ठीक है। और उसके बाद ही आप आगे की प्रोसेस करना, पहले अपना एक अकाउंट बना लेना, ठीक है। ये, ये तो आप कर सकते हो, Coupon Code वगैरह तो अप्लाई कर देना। अब बात आती है पेमेंट की।
तो यहाँ पर पेमेंट करने के आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। आप चाहो तो क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हो, आप चाहो तो यूपीआई से कर सकते हो। सबसे बेटर तो मैं यूपीआई को ही मानता हूँ। तो यहाँ पर यूपीआई पर आप क्लिक करना, क्लिक करने के बाद आप चाहो तो क्यूआर कोड से कर लेना, ठीक है। यहाँ पर आपके पास देखो अभी मैं बता देता हूँ आपको पेटीएम का ऑप्शन भी है, नेट बैंकिंग है, पेपाल है, गूगल पे है और काफ़ी सारे आपको ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे। लेकिन फ्रेंड्स मैं यहाँ से आपको यूपीआई पेमेंट सेलेक्ट करके बता देता हूँ। तो जैसे आप यूपीआई पेमेंट पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको सबमिट सिक्योर पेमेंट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपकी स्क्रीन पर एक पेमेंट का पेज आ जाएगा। उस पेमेंट के पेज में आपको ऑप्शन मिलेगा कि आप यूपीआई आईडी का यूज़ करके पेमेंट करना चाहते हैं या क्यूआर कोड का। अगर आप क्यूआर कोड सेलेक्ट करते हैं और अपने मोबाइल से स्कैन करते हैं तो थोड़ा सा वेट करना जब तक पूरा प्रोसेस नहीं हो जाए। आप अपने कंप्यूटर की स्क्रीन को बैक मत करना या मोबाइल की स्क्रीन को बैक मत करना। जब पेमेंट सक्सेस हो जाएगा तभी ऑटोमेटिक बैक हो जाएगा और फिर आपका आगे का प्रोसेस जो मैं बताने वाला हूँ वो होगा। अभी मैं पेमेंट करता हूँ, वीडियो को पॉज करते हुए फिर मैं आपको आगे कंटिन्यू करके बताता हूँ। और जरूरी नहीं है आप यूपीआई यूज़ करें, आप इनमें से किसी भी माध्यम का यूज़ कर सकते हैं और पेमेंट करना बहुत ईजी है। ओके, तो मैं यहाँ पर पेमेंट करता हूँ और आगे वीडियो को कंटिन्यू करके आपको दिखाता हूँ। ओके फ्रेंड्स, तो जैसे आप सक्सेसफुल पेमेंट कर देंगे तो उसके बाद आपको यहाँ पर ये स्क्रीन दिखाई देगी और यहाँ पर आपको ये बटन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक करना है स्टार्ट नाउ पर। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पर ये स्क्रीन दिखाई देगी और यहाँ पर आपको इन तीनों में से कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट नहीं करना है और यहाँ पर आपको मिलेगा skip I don't personalize experience, इस पर क्लिक कर देना। इसके बाद देखिए जो ये नेक्स्ट स्क्रीन आ रही है इसमें से भी आपको कोई ऑप्शन सेलेक्ट नहीं करना और यहाँ पर आपको स्किप का ही ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर देना। इसके बाद यहाँ पर आपको ये तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, इनमें से हम ना तो डोमेन बाय करेंगे और ना ही कोई पुराना डोमेन यूज करेंगे, क्योंकि हमने अभी जो प्लान परचेस करा है उसके अंदर हमें एक फ्री डोमेन क्लेम करने का ऑप्शन मिला है। तो हम क्या करेंगे, hostinger से फ्री डोमेन को क्लेम करेंगे। उसके लिए यहाँ पर मैं सेलेक्ट वाले इस बटन पर क्लिक करूंगा। इसके बाद देखिए हमारे पास जो नेक्स्ट स्क्रीन आ रही है यहाँ पर हमें ये ऑप्शन मिलेगा कि हम यहाँ से अपना डोमेन नेम क्लेम करके देख सकते हैं कि वो हमारे लिए अवेलेबल है या नहीं। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले डोमेन नेम को सर्च करना है कि जो डोमेन नेम हम चाहते हैं वो अवेलेबल है या नहीं। अगर अवेलेबल है तो ही वो हमें मिलेगा, अदरवाइज वो हमें नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर मैंने microsolution चैनल का नाम लिख दिया है और यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं डॉट इन डॉट कॉम अपने हिसाब से कि आपको कौन सा डोमेन एक्सटेंशन चाहिए। तो मैं यहाँ से डॉट इन सेलेक्ट कर लेता हूँ और सर्च पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर देखिए डोमेन नेम इज अवेलेबल, अगर ये लिखा हुआ आता है तो इसका मतलब है कि वो जो डोमेन नेम आपने सर्च करा है वो अवेलेबल है। अगर यहाँ पर लिखा था कि डोमेन नेम अवेलेबल नहीं है तो फिर आपको आपके नेम के अंदर कुछ चेंजेस करके देखना पड़ेगा, क्योंकि अगर वो अवेलेबल नहीं है यानी किसी और के पास वो डोमेन नेम है फिर तो आपको बदलना पड़ेगा। ठीक है, एक नाम से एक ही website बन सकती है। तो यहाँ पर आपको डोमेन नेम चेंज करके देखना है अगर अवेलेबल नहीं है तो। मेरे केस में तो अवेलेबल है। इसके बाद मैं कंटिन्यू पर क्लिक कर दूंगा। इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको एक इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, इसको बिल्कुल मत मिस करना।
यहाँ पर आपको अपने सर्वर की लोकेशन सेलेक्ट करनी है कि जो website आप अपलोड कर रहे हैं वो hostinger के कौन से सर्वर पर कर रहे हैं। hostinger कंपनी के पास बहुत सारे सर्वर हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको your server location में सर्च करना है एशिया वाला सर्वर। अगर आप इंडिया या इंडिया की आसपास कंट्री से हैं तो आपको एशिया सर्वर ही सेलेक्ट करना है क्योंकि इसकी स्पीड काफ़ी अच्छी रहेगी, ठीक है। तो यहाँ से आप सर्वर को सेलेक्ट करने के बाद फिनिश सेटअप पर क्लिक कर देना। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स आपके सामने जो नेक्स्ट स्क्रीन आएगी यहाँ पर आपको आपके डोमेन का रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। जो डोमेन नेम आपने परचेस करा है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ से आपको अपनी कंट्री सेलेक्ट करनी है तो मैं कंट्री सेलेक्ट करता हूँ, नेक्स्ट कर देता हूँ। इसके बाद ये फॉर्म होगा, इस फॉर्म को फिल कर लेना है आपको। तो यहाँ पर मैंने फॉर्म को फिल कर लिया, लेकिन आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि जो एड्रेस है, इस एड्रेस के अंदर अगर कोई भी नंबर नहीं है तो एड्रेस फिल नहीं होगा, यहाँ पर एरर दिखाएगा। तो आप अपने एड्रेस में कोई भी एक नंबर, जैसे हाउस नंबर या कोई भी नंबर ऐसा डाल दें, भले आपका हाउस नंबर नहीं भी है तो भी आपको एक नंबर यहाँ पर चूज कर लेना है। तो यहाँ पर आप एड्रेस नंबर के साथ जरूर बनाना, तो ये एरर हट जाएगी। उसके बाद लास्ट में आपको रजिस्ट्रेशन को फिनिश कर देना है, फिनिश रजिस्ट्रेशन बटन पर क्लिक करके। ओके फ्रेंड्स, जब ये वाली स्क्रीन आ जाए well done you are ready, इसका मतलब आप पैनल में जाने के लिए रेडी हैं और आप अपनी website को बनाना स्टार्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको मैनेज साइट पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करते ही आप hostinger डैशबोर्ड के अंदर आ जाएंगे और आप यहाँ से आप आगे काम करना स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप किसी कारणवश यहाँ तक नहीं पहुँच पाएँ तो आप दोबारा से लॉगिन करके भी यहाँ तक पहुँच सकते हैं। कैसे करेंगे, यहाँ पर आपको hostinger की website ओपन कर लेनी है और यहाँ पर आपको लॉगिन का बटन मिलेगा, इस पर क्लिक करना। जो ईमेल एड्रेस आपने एंटर करा था जब अकाउंट क्रिएट करा था वही दे देना और उसके बाद पासवर्ड एंटर करने के बाद लॉगिन पर क्लिक कर देना। आप वहीं पहुंच जाएंगे जो स्क्रीन अभी मैंने आपको दिखाई थी। जब आप लॉगिन से एंटर करेंगे तो कुछ इस तरह की स्क्रीन दिखाई देगी और यहाँ पर आपने जो प्लान सेलेक्ट करा है ना वो दिखाई देगा। फिर आपको मैनेज पर क्लिक करना पड़ेगा, तब आप डैशबोर्ड में जाएंगे। लेकिन अगर आप कंटिन्यू कर रहे हैं जैसा कि मैं बता रहा हूं वैसे अगर आप आगे बढ़ते हैं चलते हैं तो डायरेक्ट आपको ये वाली स्क्रीन मिलेगी। कुल मिलाकर आपको इस डैशबोर्ड तक यहाँ तक पहुंचना है, ठीक है। आप देखिए फ्रेंड्स, जो डोमेन नेम हमने लिया था अगर वो आपकी केस में यहाँ पर वेरिफिकेशन पेंडिंग दिखाई दे रहा है तो थोड़ा सा समय देना, और हो सकता है कि जो ईमेल एड्रेस आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त दिया था उस पर एक वेरिफिकेशन लिंक गया हो तो उस ईमेल एड्रेस को एक बार ओपन करके देखना, और अगर कोई वेरिफिकेशन लिंक है तो एक बार वेरीफाई कर लेना और थोड़ा सा समय देना वेरीफाई होने में, ठीक है। उसके बाद आप आगे काम स्टार्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अभी हमने क्या करा है, एक hosting को परचेज करा है, उसी के अंदर हमने एक डोमेन को क्लेम करा है, उसके बाद हमने डोमेन का रजिस्ट्रेशन कर लिया, web hosting को भी सेटअप कर लिया और डोमेन का यहाँ पर हमने रजिस्ट्रेशन भी सक्सेसफुली कर लिया है। अब हम करेंगे यहाँ पर सबसे पहले एसएसएल का सेटअप। जो एसएसएल हमें फ्री मिला है उस डोमेन नेम के साथ हमें क्या करना है, एसएसएल का सेटअप करना है। तो उसके लिए क्या करेंगे अब वो देखिए। तो फ्रेंड्स एसएसएल सेटअप करने के लिए आपको होम पर क्लिक करना है। होम पर क्लिक करते ही यहाँ पर देखिए आपको ऐसे दिखाई देगा एसएसएल सर्टिफिकेट एक्टिवेशन और यहाँ पर सेटअप दिखाई देगा। अगर आपने सेटअप नहीं करा है तभी ये आपको दिखाई देगा, तो आपको सेटअप बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद देखिए आपके सामने ये वाली विंडो आ जाएगी और यहाँ पर आपको वो डोमेन नेम दिखाई देगा जिसके ऊपर आपको एसएसएल को सेटअप करना है, यानी एसएसएल सर्टिफिकेट लगाना है। तो यहाँ से एक बार डोमेन नेम चेक कर लेना और उसके बाद इंस्टॉल एसएसएल पर क्लिक कर देना। थोड़ा सा टाइम लेगा और आपके डोमेन नेम के साथ एसएसएल एक्टिवेट हो जाएगा। अब एक्टिवेट है या नहीं ये कहाँ पर चेक करना है आपको कि हुआ या नहीं, तो उसके लिए आपको यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिखाई देगा एसएसएल, तो इस पर क्लिक करना। तो यहाँ पर देखिए आपको स्टेटस के अंदर एक्टिवेट दिखाई देगा, जो डोमेन नेम आपने लिया था वो आपको यहाँ दिखाई दे जाएगा और यहाँ पर स्टेटस एक्टिवेट आ रहा है, यानी एसएसएल लग चुका है। अब फ्रेंड्स देखिए हम सबसे इंपॉर्टेंट काम करना सीखेंगे वो है अपनी web hosting के अंदर WordPress को इंस्टॉल करना, क्योंकि WordPress इंस्टॉल करके ही हम एक फास्ट और अच्छी website बना सकते हैं। तो WordPress इंस्टॉल करने के लिए हम एक बार वापस होम में जा रहे हैं और यहाँ पर हम हमारी hosting के अंदर जाएंगे। डैशबोर्ड के अंदर आ जाने के बाद आपको साइड में ऑप्शन मिल जाएंगे और यहाँ पर आपको ढूंढना है website. देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा कि फ्यूचर में हो सकता है कि डैशबोर्ड के अंदर जो चेंजेस किया जाए, hostinger कंपनी अपने डैशबोर्ड के अंदर चेंजेस करती रहती है, तो उससे होता यह है कि जो ऑप्शंस है ना वो आपको ऊपर नीचे मिल सकते हैं। हो सकता है कि इसका लुक बदल जाए। पहले के टाइम डैशबोर्ड का लुक कुछ इस तरह का नहीं हुआ करता था, लेकिन अभी देखिए चेंज कर दिया गया है। तो आपको रटना नहीं है, आपको नाम से याद रखना है। तो आपको यहाँ तो यहाँ पर सर्च कर लेना है क्या website, या फिर देखिए आपको यहाँ पर दिखाया जा रहा है website. तो WordPress इंस्टॉल करने के लिए हमें कहाँ जाना है, website के अंदर। तो इस पर क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पर आपको मिल जाएगा ऑटो इंस्टॉलर, इस पर क्लिक कर देना है। वैसे तो WordPress के अलावा और भी कई यहाँ पर सीएमएस को इंस्टॉल किया जा सकता है, बट इस वीडियो में मैं केवल WordPress बता रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट ऑप्शन में ही है WordPress, इसे सेलेक्ट कर लेंगे हम। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर website का जो भी टाइटल रखना है वो आप टाइटल यहाँ पर रख सकते हैं। तो यहाँ पर फिलहाल मैंने website का टाइटल रख दिया है डेमो website. उसके बाद यहाँ पर एक ईमेल एड्रेस एंटर कर देना और उसके बाद यहाँ पर आप जो भी WordPress का यूज़र नेम जिससे आप लॉगिन करेंगे वो यूज़र नेम और एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड यहाँ पर जनरेट कर लेना। तो यहाँ पर मैं यूज़र नेम रख लेता हूँ और एक पासवर्ड जनरेट कर देता हूँ। इसके बाद देखिए एडवांस वाला ये ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए एच टी टी पी हो रहा है, इसे आपको एच टी टी पी एस में बदलना है और यहाँ पर हमें H T T P S select करना है। दो ऑप्शन मिलेंगे एच टी टी पी और एच टी टी पी एस, तो हमें यहाँ पर H T T P S select करना है। यहाँ पर आपको आपका डोमेन नेम दिखाई दे रहा होगा। इसके बाद यहाँ पर कुछ भी एंटर मत करना। इसके बाद देखिए यहाँ पर क्रिएट न्यू डेटाबेस है, तो यहाँ पर एक नया डेटाबेस क्रिएट होगा, इसे रहने देना। और यहाँ पर एक पासवर्ड आपको बनाना पड़ेगा, तो यहाँ मैं एक पासवर्ड बना लेता हूँ। ओके, तो मैंने यहाँ पर डेटाबेस पासवर्ड क्रिएट कर लिया है। अब मैं नेक्स्ट बटन पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देखिए जो लेटेस्ट वर्जन है वही सेलेक्ट रहने देता हूँ और यहाँ पर लैंग्वेज इंग्लिश ही रखता हूँ। और अभी मैं यहाँ पर कोई चेंजेस नहीं करूँगा और यहाँ पर इंस्टॉल पर क्लिक कर दूंगा। तो WordPress जो है web hosting के अंदर इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुका है। थोड़ा सा टाइम लेता है, आपको भी टाइम देना है। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देखिए WordPress इंस्टॉल हो चुका है। अब मैं WordPress का यूज़ करते हुए website बनाना स्टार्ट कर सकता हूँ। तो इसके लिए मैं चाहूँ तो यहाँ पर डायरेक्ट क्लिक करके भी WordPress में जा सकता हूँ।
तो एडिट website पर मैं क्लिक करता हूं तो देखो मैं यहाँ पर WordPress के अंदर आ गया हूँ। ओके फ्रेंड्स, तो देखिए यहाँ पर WordPress डैशबोर्ड आ चुका है और अगर आप WordPress के बारे में जानते हैं तो आप अपनी website बनाना स्टार्ट कर सकते हैं। और अगर आप WordPress के बारे में नहीं जानते तो मैंने WordPress की सिक्योरिटी, WordPress के अंदर website कैसे बनाते हैं, ब्लॉग कैसे बनाते हैं, इन सभी टॉपिक के ऊपर डिटेल में वीडियो बनाए हुए हैं। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उन वीडियोस को देखकर आगे अपनी website बनाना स्टार्ट कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको सिखाया कि किस तरीके से आप hostinger से Web Hosting को परचेज कर सकते हैं। आप मेरा Coupon Code यूज करना बिल्कुल मत भूलना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। उसके बाद आप Coupon Code अप्लाई करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.